कि अभी एक बॉर्ड मैं अलड़ी खोला हूं तो अभी मैं खोल के बस चेक कर रहा था तो क्या क्या गया हुआ है थोड़ा देखें थोड़ा इस पर इसका पार्ट नम्मर है यह इसका पार्ट नम्मर है यह मेरा एच्पी का बोर्ड है इससा अधर तो कुछ देखने का मुझे मिला नहीं इसका बैक से साइड से इस बिल्कुल सही है इसमें पाटिकुलर सारा कुछ सही लग रहा है अब इसमें चेक करते हैं कि मेरा फाइनली प्राव्लम इसमें ओन हो रहा है बट डिस्प्ले नहीं आ रहा है तो चलिए इसको फाइनली एक बार चेक करते हैं इस पर अब सब्सक्राइन करने के बाद इसको एक बार इसको फैन भी अटेज कर लेते हैं तभी तो पता चलेगा कि मेरा लैपटॉप पूल हो गया लेकिन प्लेन नहीं है तो फिर इसके लिए सप्लाइब पहले ही चेक करना पड़ेगा मुझे सप्लाइब के भरोसे में होता ही सब कि कुछ ना कुछ सप्लाइब का मिसिंग होगा या फिर अगर ओन हो रहा है तो फिर बायोस का इसू हो सकता है कि तो जब तक से सप्लाइब नहीं चेक करेंगे तब तक से मुझे पता भी नहीं चलेगा कि मेरा कून सा सप्लाइब बन रहा है और कून सप्लाइब नहीं अब इसको मुझे एक बार फाइनली इसका बैक साइट पर लिए कि चलते हैं अब अब इससे चेक करेंगे कि क्वाइल पे की मेरा को मेरा क्या क्या सप्लाइब बन रहा है यह भी सप्लाइब मुझे बिल्कुल मिन रहा है यह मुझे 3.5 बॉल्ट का कोईल है और इधर का सप्लाइब इसका सप्लाइब मेरा कुछ नहीं बन रहा है चालिया ठीक है और इधर रेम का सप्लाइब थोड़ा चेक कर लेते हैं 1.3 बिल्कुल सही है अब प्रोसेसर को अभी खौल के देख लेते हैं कि मेरा प्रोसेसर भी किस हाल में है थोड़ा इसे तोलेट निकाल लिया इधर तो कुछ उच्छा डश्ट फिल नहीं हो रहा है मैं आपको दिखा दूँ मैंने खोला तो यह सैट यह जो रजिस्टेंस है पूरी तरह से भंगर लग गया है इस वाले रजिस्टेंस पे क्या फाइनली है यह किस चीज का सप्लाय है इसको थोड़ा सा डाग्राम में थोड़ा इसको देखते हैं तभी फाइनली पता चलेगा कि यह मेरा प्रॉब्लम अखिर इसी से है क्या क्योंकि यह सारा सप्लाय बन रहा है तो यह प्रोसेसर से साइड में मुझे यह चीज प्रॉब्लम मुझे नजर आया तो इससे एक बार थोड़ा सा देख लेते हैं इसको अब इस रजिस्टेंस में मुझे आप देख सकते हैं पूरा पी आर एच बाइस में पूरा जंग लग चुका एक साइट पे तो इसे मुझे फैनरी चेंज करना ही पड़ेगा मुझे कोई बोर्ट से निकाल के लगाना पड़ेगा तो चलिए इसे निकाल के लगा लेते हैं और आपको डाइग्राम में भी दिखाते हैं इसका काम क्या चीज है करें यह मेरा पी एच अरबाइस का यह मैंने एक सेट से ग्राउंड करता है और ग्राउंड का सिगनल मतलब यह है आपका सीप्यू को देता है यह कि यह घ्राउंड का सिगनल देता है तो इसका हो सकता ग्राउंड का सिगनल नहीं मिलता होगा उसकी करन से भी होसकता है कै मेरा यह सप्लाए में प्रॉबलम करता होगा आप इसे फाइनली रिप्लेस्मेंट करके एक method और देख लेतें तुकcken्य कोई दिस्प्लेश्पि करेंगं डिया प्लेश्मिंट करने की पात pass मैं चैंज कर चुका हों अभ थोड़ा स understand का जोँ हूँ कर चुका हूँ अब इसे फाइनली विख से ठोड़ा साथ कर लेते हों कि ब्रस से साप करने के बाद इसको देखना पड़ेगा मेरा कनेक्शन अवर सभी है कि नहीं है मेरा बिल्कुल आप देख सकते हैं बिल्कुल सही से और साप सुत्रा में अलड़ी कर चुके लग चुका है तो चलिए अब इस पे फाइनल एक बर फिर से डिस्प्ले चेक करते हैं क्योंकि ये मेरा सिप्यू सेक्शन का था फाइनली कि इसे एक बर ठंडा होने के बाद इसे ओन करते हैं और ओन करने के बाद इसे दिखते हैं कि फाइनली मेरा डिस्प्ले आर आई की नहीं आ रहा है इसके लिए मुझे हिट सिंग होगा रहा सब लगाना पड़ेगा मेरे पर मैं अलड़ी खुल चुका हूं तो अब हीट सिंग होगा लगाना पड़ेगा मझे फाइनली मैं अलड़ी सारा कुछ लगा चुका हूं और लगाने के बाद मेरा कीबूट का डिस्प्ले सब की नहीं है अब सब कुछ लगा चुका हूं अब से फाइनली लगा देते हैं यह में लाइट आ चुका ठीक है अब इसे फाइनली औन और करते हैं यह मेरा ओन से फैन ही रोडेशन हो εια ए किबोरड में डिस्पेले गिया सी मेरा की वोड में Laure डिस्पेले आ चुका है है तो ये जो मेरा प्रॉबलम था ओजर रजिस्टेंस था जो सैट में रजिस्टेंस काथा ग्राउन तक है नहीं मिल से प्सक्रीड ये मेरा डिस प्ले कांक hè प्रेक्वी सालाइ मेरा घ्री इस पे बना रहा था औल्रेडि इसमें मेरा इसमें यह बना रहा था बट्ट मेरा फ्राइनली डिस्पले नहीं था तो वो राजिस्टेंस को मैंने फाइनली चेंज कर दिया के बाद मेरा फाइनली ये डिस्पले आ चुका है अब चलिए इसे फाइनली बोड में कस के थोड़ा सा देख लेते हैं किसमें मेरा डिस्पले हाई की नहीं है तो अब इसे फाइनली ओन करते हैं और ओन करके देखते हैं फाइनली डिस्पले यस ये मेरा फाइनली डिस्पले आ चुक एक छोटा सा प्रोब्लम था रजिस्टेंस का इसू था वह भी प्रोसेसर के सामने में